Sock puppet account जो कि cyber crime investigators, detectives, hackers, police, journalist आदि के काफ़ी काम आता है, पर कैसे, ये क्या होता है, इसको कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, इन सारे सवालों के जवाब आज की वीडियो में आपको मिलेंगे। तो बिना समय गवाए आइए स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनिल और आप सभी देख रहे हैं TechChip यूट्यूब चैनल। आपने मेरा पिछला वीडियो देखा होगा जिसमें मैंने C S I Linux के बारे में बताया था। आपने इसके ऊपर और भी वीडियोस की डिमांड की थी, तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए मैं इसका अगला पार्ट लेके आया हूं जिसमें हम जानेंगे sock puppet के बारे में। तो पहले समझते हैं कि आखिर sock puppet होता क्या है। जैसे कि आपको नाम से ही पता चल रहा है, ये कुछ नहीं बस एक काफ़ी डिटेल में फेक सोशल मीडिया अकाउंट है जो कि अपनी वास्तविक पहचान छुपाने के लिए बनाया जाता है, इन्फॉर्मेशन और एविडेंस आदि को कलेक्ट करने के लिए। अभी आप बोलेंगे तो इसमें क्या खास बात है, फेक अकाउंट तो कोई भी बना सकता है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, ये फेसबुक के एंजल प्रिया जैसे फेक अकाउंट बनाना जैसा नहीं है जो कि भोले वाले लोगों से घंटों बातें करके अपने फ़ोन को रिचार्ज करवा लेते हैं। यहाँ पर पाला शातिर दिमाग वालों से पड़ने वाला है जो कि बस चुटकियों में इसकी पहचान कर लेते हैं, क्योंकि sock puppet का use cyber crime investigators case से संबंधित इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करने के लिए और रिसर्च करने में करते हैं। हैकर्स इसका यूज़ सोशल इंजीनियरिंग के जरिए इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। ऐसी डिटेक्टिव भी ऐसे अकाउंट का प्रयोग करते हैं। तो यदि उनकी वास्तविक पहचान उजागर हो जाए तो टारगेट सतर्क हो जाएगा और हो सकता है कि जो आप हासिल करना चाहते हो वो आपको ना मिले। तो आइए जानते हैं एक परफेक्ट sock puppet account कैसे क्रिएट किया जाता है। C S I Linux में इसके लिए एक अलग से टूल दे रखा है जो sock puppet I D को जनरेट करके देगा। इसके अलावा भी मैं आपको और भी तरीके बताऊंगा कि इसको कैसे क्रिएट करते हैं और इसका यूज़ करते समय हमें क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। तो सबसे पहले हम C S I Linux में केस को ओपन कर लेते हैं। वैसे आपको sock puppet का टूल डायरेक्ट ही मिल जाएगा, आप इसको वहां से ओपन कर सकते हैं, पर हम इसको C S I case management tool की मदद से ओपन करेंगे ताकि आप इसके बारे में भी जान सकें। तो इसके लिए आप क्लिक कीजिए स्टार्ट ए केस बटन पर। इसके बाद चूज़ कीजिए कि आप पहले से मौजूद केस को ओपन करना चाहते हैं या नया केस क्रिएट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं एक नया केस ही स्टार्ट करूँगा, तो मैंने क्लिक कर दिया start a new case button पर। उसके बाद ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो आप यहाँ पर अपने केस से संबंधित इन्फॉर्मेशन फिल कर दीजिए, जैसे कि इन्वेस्टिगेटर का नाम क्या है, केस का नाम क्या है, केस किस टाइप का है, आप यहाँ पर किस टाइप की इन्फॉर्मेशन निकालना चाहते हैं वो आप टाइप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद रिपोर्टिंग के लिए क्लाइंट का नाम, address, city, zip, phone number और सस्पेक्ट का नाम यहाँ पर टाइप कर दीजिए, जिस पर भी शक है वो आप नाम यहाँ पर टाइप करके ओके कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर एक नया केस ओपन हो जाएगा और आप यहाँ पर केस से संबंधित जो भी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करेंगे वो उसके अंदर सेव होती रहेगी। ये देखिए यहाँ पर C S I case management menu आ चुका है। यहाँ पर कई सारे ऑप्शंस आ रहे हैं कि आप यहाँ पर किस टाइप की इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करना चाहते हैं वो आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे सोशल मीडिया इंटेलिजेंस को, इसको मैंने ओके कर दिया है। तो यहाँ पर social media forensics ओपन हो जाएगा। इसके अंदर भी आपको और भी कई सारे ऑप्शंस मिलेंगे कि आप यहाँ पर टारगेट के बारे में किस तरह की इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करना चाहते हैं, उसके लिए आपको अलग अलग ऑप्शंस मिल जाएंगे।
तो हम इसकी शुरुआत स्टार्टिंग से ही करते हैं, जिसमें कि सबसे पहले है sock puppet जनरेटर। ये टूल आपकी sock puppet आईडी को जनरेट करने में काफ़ी हेल्प करेगा। ये आपको फेक आईडी जनरेट करने के लिए कई सारी इन्फॉर्मेशन देगा। आप इस बटन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये sock puppet आईडी के लिए इन्फॉर्मेशन को जनरेट कर देगा और आप देख सकते हैं यहाँ पर इन्फॉर्मेशन जनरेट हो गई है। अभी आप इस इन्फॉर्मेशन की मदद से एक fake social media account create कर सकते हैं। यहाँ पर आपको काफ़ी सारी डिटेल मिल रही है, जैसे कि नाम, कि आप किस नाम से आईडी बनाएंगे, उसका टाइटल, वो मेल है या फीमेल है, उसकी एज कितनी है, उसकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, नेशनलिटी क्या है, कौन सी कंट्री है, सिटी कौन सी है, स्टेट कौन सा है, स्ट्रीट नेम क्या है, लास्ट नोन लोकेशन क्या है, latitude, longitude, phone number, cell number, email, user name, कि आप यहाँ पर यूज़र नेम किस नाम से बनाएंगे वो भी यहाँ पर दे रखा है, उसका पासवर्ड भी यहाँ पर दे रखा है, आप इस पासवर्ड का प्रयोग कर सकते हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल रही है, जिसकी मदद से आप एक sock puppet आईडी क्रिएट कर सकते हैं। अभी आप इसको जैसे ही क्लोज करेंगे तो ये एक इमेज को भी जनरेट कर देगा प्रोफाइल पिक्चर के लिए। और ये देखिए यहाँ पर इमेज भी आ गई है। ये जो फोटोज़ हैं ये ऐसे व्यक्तियों की हैं जो कि संसार में कभी मौजूद ही नहीं है, यानी कि ये फेक पर्सन है। इस तरह के दिखने वाले इंसान इस धरती पर मौजूद नहीं है। तो आप इन इमेजेस का प्रयोग प्रोफाइल पिक्चर के लिए कर सकते हैं। और ये देखिए इसकी एक प्रॉपर रिपोर्ट भी जनरेट हो गई है। अभी आप इस इन्फॉर्मेशन की मदद से सोशल मीडिया पर अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं sock puppet आईडी के लिए। पर आपने यहाँ पर एक बात गौर की होगी कि ये इन्फॉर्मेशन सही तरह से मैच नहीं हो रही। जैसा कि आप एड्रेस में देख रहे हैं ये सही तरह से मैच नहीं हो रहा और ये फोटोग्राफ भी आईडी के हिसाब से मैच नहीं हो रही। ये पूरी डिटेल तो इंडियन है पर फोटोग्राफ यहाँ पर फॉरनर का आ रहा है। तो आपको यहाँ पर अपना दिमाग भी लगाना होगा, आपको इस इन्फॉर्मेशन को अपने हिसाब से एडिट करना होगा ताकि वो आईडी देखने में रियल लगे, नहीं तो कोई भी इजीली पहचान लेगा कि ये तो फेक प्रोफाइल है। तो आपको यहाँ पर इस इन्फॉर्मेशन को अपने हिसाब से मॉडिफाई करना होगा। और ये देखिए यहाँ पर जो भी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट हुई है वो एक फोल्डर के अंदर सेव हो गई है, जो कि केस फोल्डर के अंदर मौजूद है। आप इसका पूरा पाथ ऊपर देख ही रहे हैं, तो आप इस इन्फॉर्मेशन को कभी भी चेक कर सकते हैं। ये टूल इस इन्फॉर्मेशन को जनरेट करने के लिए कई अलग अलग वेबसाइट्स का प्रयोग करता है। तो यदि आप इस टूल का प्रयोग नहीं करना चाहते तो आप इन वेबसाइट्स पर जाकर इसको अपने हिसाब से मैनुअली जनरेट कर सकते हैं। इन सभी वेबसाइट्स के लिंक आपको इसके बुकमार्क्स के अंदर मिल जाएगी। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने यहाँ पर वेब ब्राउज़र ओपन किया। अभी मान लीजिए मैं sock puppet आईडी के लिए इन्फॉर्मेशन को जनरेट करना चाहता हूँ, तो इसके लिए एक वेबसाइट है fake name generator dot com. इसकी लिंक आपको इसी ब्राउज़र पर मिल जाएगी। अभी आप इस वेबसाइट की मदद से रैंडम आईडी को जनरेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको तरह तरह के ऑप्शंस भी मिलेंगे कि आप जेंडर कौन सा रखना चाहते हैं, नेम कौन सी कंट्री का सेट करना चाहते हैं। आपको यहाँ पर अलग अलग कंट्रीज़ मिलेंगी जिनके हिसाब से नेम जनरेट होगा। कंट्री कौन सी सेट करना चाहते हैं वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद क्लिक कीजिए जनरेट बटन पर। तो यहाँ पर आईडी के लिए इन्फॉर्मेशन जनरेट हो जाएगी और आप देख सकते हैं ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आ चुकी है। जैसे कि हमने टूल की मदद से की थी तो ये भी सेम वही काम करेगा। तो अभी आप ऐसी वेबसाइट का यूज़ करके इस इन्फॉर्मेशन को जनरेट कर सकते हैं। प्रोफाइल पिक्चर के लिए भी यहाँ पर वेबसाइट है इसका नाम है this person does not exist dot com. तो ये वेबसाइट आपको प्रोफाइल पिक्चर के लिए इमेज जनरेट करके देगी। ये ऐसे व्यक्तियों की इमेज है जो कि मौजूद नहीं है, तो आप इनका प्रयोग प्रोफाइल पिक्चर के लिए कर सकते हैं। आप इस वेबसाइट को जैसे रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर इमेजेस जनरेट होती रहेंगी, तो आप इनमें से अपने हिसाब से इमेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। इस वेबसाइट की लिंक भी आपको बुकमार्क पर ही मिल जाएगी, तो आप इन वेबसाइट्स की मदद से भी इन्फॉर्मेशन को जनरेट कर सकते हैं। पर इसमें भी एक प्रॉब्लम है, इन वेबसाइट्स का प्रयोग और कोई भी कर सकता है। तो यहाँ पर काफ़ी संभावना है कि उसी प्रोफाइल पिक्चर का यूज़ करके कोई आईडी पहले से बनाई गई हो और वैसे भी इन्फॉर्मेशन सही तरह से मैच भी नहीं हो रही। तो इसके लिए सबसे बेस्ट रहेगा आप यहाँ पर कोई टूल या वेबसाइट का यूज़ करने के बजाय आप इसको मैनुअली जनरेट करें। कोई भी फेक प्रोफाइल की डिटेल जनरेट कर सकते हैं, जैसे कि उसका नाम, उसकी लोकेशन, उसकी ईमेल आईडी आदि, तो वो ज़्यादा जेन्युइन लगेगा। प्रोफाइल पिक्चर के लिए आप कई ए आई टूल्स का प्रयोग कर सकते हैं, जिसकी मदद से आप अपने मन मुताबिक कोई भी प्रोफाइल पिक्चर को जनरेट कर सकते हैं। या आप यहाँ पर फोटोशॉप या गेम जैसे सॉफ्टवेयर की मदद से भी इन इमेजेस को क्रिएट कर सकते हैं। यदि आप ऐसे कोई भी टूल का प्रयोग करके इमेज को जनरेट करते हैं तो लोगों को डाउट भी हो सकता है। तो सबसे बेस्ट है कि आप इस काम को मैनुअली करें। कई ऐसे ऐसे ए आई भी टूल्स हैं कि जो आपने प्रोफाइल पिक्चर क्रिएट की है, आप उसकी एज को कम कर सकते हैं या ज़्यादा कर सकते हैं या उसके दाढ़ी मूछें लगा सकते हैं, तो वो सब अपने हिसाब से आप सेट कर पाएंगे और वो देखने में काफ़ी रियलिस्टिक भी लगते हैं। जैसे कि आपने Instagram आदि पर देखा भी होगा, आप वहाँ पर कई तरह के फिल्टर का प्रयोग करके इमेजेस में किस तरह के भी चेंज कर सकते हैं। तो आप ऐसे सॉफ्टवेयर की मदद से अलग अलग टाइम फ्रेम के लिए इमेजेस को जनरेट कर पाएंगे। इसके अलावा डीप फेक जैसी टेक्निक का प्रयोग करके जो भी आपने इमेज क्रिएट की है उन इमेजेस की मदद से आप एक रियलिस्टिक वीडियो भी बना सकते हैं, वो देखने में बिल्कुल वास्तविक भी लगेगा। तो इस काम में ए आई आपकी काफ़ी हेल्प करने वाला है। इसके अलावा ईमेल्स के लिए कई ऐसी ऐसी वेबसाइट हैं जो कि आपको अनोनिमस मेल क्रिएट करने की सुविधा प्रदान करते हैं, जैसे कि Proton Mail, mail dot com आदि। आपको बुकमार्क के अंदर कई ऐसी ईमेल सर्विस की लिंक भी मिल जाएगी जिसकी मदद से आप अपनी प्रोफाइल के लिए ईमेल आईडी क्रिएट कर सकते हैं। तो ये तो रही इन्फॉर्मेशन जनरेट करने वाली बातें। अभी मैं आपको कुछ टिप्स बताता हूँ कि आप ऐसी आईडीज़ को क्रिएट करते समय और उसका यूज़ करते समय आपको क्या क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए। तो जब भी आप sock puppet आईडी क्रिएट कर रहे हैं या उसका यूज़ कर रहे हैं तो आप यहाँ पर अपने वाईफाई का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। आप इसके लिए पब्लिक वाईफाई प्रयोग कर सकते हैं और आप यहाँ पर टॉर वी पी एन का भी प्रयोग ना करें, क्योंकि ऐसा करने से प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि कई सोशल मीडिया वेबसाइट टॉर को डिटेक्ट कर लेती हैं। तो यदि आप टॉर का प्रयोग करके अकाउंट को क्रिएट कर रहे हैं तो इसको क्रिएट करने में और इसको एक्सेस करने में प्रॉब्लम हो सकती है। और यदि आप मल्टीपल टाइम बार टॉर का प्रयोग करते हैं तो हो सकता है कि वो अकाउंट भी ब्लॉक हो जाए। तो आपको यहाँ पर इस बात का ध्यान रखना है। आप यहाँ पर टॉर की बजाय कोई पब्लिक वाईफाई यूज़ कीजिए या आप यहाँ पर ऐसा वी पी एन यूज़ कीजिए जो कि उसी लोकेशन के आसपास की हो। और आप जब भी sock puppet account create कर रहे हैं या उसका यूज़ कर रहे हैं तो अपने मैक एड्रेस को जरूर चेंज कर लें। इसके अलावा आप multiple sock puppet account create करके रखें। और हाँ, सबसे ज़रूरी बात, अकाउंट क्रिएट होते ही आप उसकी सिक्योरिटी और प्राइवेसी सेटिंग जरूर कर लें। ध्यान रहे, आपको फेक आईडी क्रिएट करते समय कोई भी वास्तविक पहचान का प्रयोग नहीं करना है।
ऐसा नहीं है आप कोई भी इंटरनेट से कोई भी आईडी उठाएं और उसके हिसाब से कोई अकाउंट क्रिएट कर दें तो ऐसे अकाउंट पकड़े जाएंगे। और आप जब भी sock puppet आईडीज़ का प्रयोग कर रहे हैं तो आप उसको सेपरेटली ही यूज़ करें, जो कि ज़्यादा सही रहेगा। आप इसको अपने रियल अकाउंट के साथ मिक्सअप ना करें। जैसे कि मान लीजिए आप यहाँ पर CSI Linux का यूज़ कर रहे हैं तो आप इसके ब्राउज़र पर अपने कोई भी रियल अकाउंट से लॉगिन ना करें, जैसे कि जीमेल, फेसबुक, ट्विटर आदि पर। इसका यूज़ आप केवल sock puppet आईडी के लिए ही करें। ये इसकी सिक्योरिटी के लिए काफ़ी ज़रूरी है, नहीं तो आपके कई महीनों की मेहनत बेकार हो जाएगी। क्योंकि sock puppet में बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि आपने आज ही आईडी क्रिएट की और तुरंत ही आप उसका यूज़ टारगेट पर करने लग जाएं। यदि आप ऐसा करेंगे तो आप बड़ी आसानी से पकड़े जाएंगे। वो इजीली पहचान लेगा कि ये आईडी तो अभी ही क्रिएट की है, इसमें ना तो कोई पोस्ट है ना कोई फ्रेंड्स हैं, तो उसको शक हो जाएगा। इसलिए एक परफेक्ट sock puppet आईडी के लिए ज़रूरी है कि वो आईडी पुरानी होनी चाहिए और रियल भी दिखनी चाहिए। इसके लिए आप सोशल मीडिया अकाउंट पर समय समय पर पोस्ट करते रहें, फेक लोकेशन, स्टेटस, स्टोरीज आदि शेयर करते रहें, दूसरों की पोस्ट को लाइक करें, उनको शेयर करें, ग्रुप्स को ज्वाइन करें, फ्रेंड्स फॉलोइंग, फॉलोवर आदि बनाते रहें। कहने का मतलब ये है ये एकदम रियल दिखना चाहिए ताकि ऐसी आईडी पर ज़्यादा शक ना हो। यदि आप इसको और नेक्स्ट लेवल पर ले जाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर बर्नर फ़ोन और सिम कार्ड का प्रयोग कर सकते हैं। ये ऐसे फ़ोन और सिम कार्ड होते हैं जो कि आपकी रियल आईडी से किसी भी तरह से कनेक्ट नहीं होते। इसके लिए आप कई वेबसाइट का भी प्रयोग कर सकते हैं, जैसे कि बर्नर ऐप डॉट कॉम। ये वेबसाइट आपको बर्नर फ़ोन प्रोवाइड करवाती है, जिसके मदद से आप बर्नर फ़ोन प्राप्त कर सकते हैं और वहाँ से कॉलिंग, टेक्सटिंग और पिक्चर आदि सेंड कर सकते हैं, वो भी अनोनिमसली। तो ऐसी यहाँ पर कई सारी वेबसाइट्स हैं जो कि आपको ये सर्विस प्रोवाइड करवाती हैं। या आप यहाँ पर वी I P जैसी सर्विस का भी प्रयोग कर सकते हैं। ऐसी आपको और भी वेबसाइट्स के लिंक इसके बुकमार्क्स पर मिल जाएगी। ये देखिए, ये सारे बर्नर एस एम एस और फ़ोन के वेबसाइट्स के लिंक हैं जिनका यूज़ करके आप बर्नर एस एम एस और फ़ोन नंबर आदि प्राप्त कर सकते हैं, जिसका प्रयोग आप sock puppet के लिए कर पाएंगे। तो ऐसी और भी यहाँ पर कई यूज़फुल लिंक दे रखी हैं, जैसे कि ईमेल सर्विस के लिए, मैसेजिंग के लिए, जो कि आपकी sock puppet में काफ़ी हेल्प करेंगे। तो बताइए दोस्तों, आज की जानकारी आपको कैसी लगी? यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और यदि आप CSI Linux पर और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही है, तो इस तरह की वीडियोस मैं आपके लिए और भी आगे लाता रहूँ। और यदि आपका ethical hacking और cybersecurity में इंटरेस्ट है तो आप मेरे साइबर ट्यूब डॉट नेट और TechChip डॉट नेट वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। आपको वहाँ पर मेरी प्रैक्टिकली काफ़ी सारी वीडियोज़ मिलेंगी, यहाँ से आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके जरूर रखना ताकि यहाँ पर मेरी कोई भी नई वीडियो आए वो मिस ना हो पाए। तो अभी के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, जल्दी ही मुलाकात होगी ऐसी किसी अन्य वीडियो के अंदर। तब तक के लिए नमस्कार।